देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1TV news. साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।
A1TV की ओर से और हमारी ओर से इन शहीदों को श्रद्धा सुमन अर्पित हैं। पुलवामा हमले को लेकर पीएम modi की अध्यक्षता में CCS की बैठक का आयोजन हुआ है, जिसमें शामिल होने के बाद वित्त मंत्री अरुण जेटली मीडिया से मुखातिब हुए। इस दौरान उन्होंने कहा कि सरकार ने बड़ा कदम उठाते हुए पाकिस्तान से मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा वापस ले लिया है। साथ में पाकिस्तान को अलग थलग करने के लिए अब कूटनीतिक कदम उठाए जाएंगे। जेटली ने बताया कि आतंक और आतंक का समर्थन करने वालों को किसी भी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा और उन्हें इसकी बड़ी कीमत चुकानी होगी। पुलवामा में आतंकी जो हमला हुआ है, इसमें बेहद ज्यादा ये देश के लिए दुखद घटना है। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने साफ कहा है कि कूटनीतिक स्तर पर भी पाकिस्तान से जवाब तलब किया जाएगा। पाकिस्तान से मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा वापस लिया गया है। कहा है आतंक के सरपरस्तों को, उनके आकाओं को किसी भी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा। इस समय देश के अंदर एक दर्द का माहौल है और सभी देश के युवा के साथ साथ जवान, बुजुर्ग, बच्चे, देश के सभी लोग इस वक्त गम के माहौल में हैं। सीआरपीएफ ने भी साफ तरह से बोल दिया है, ना हम किसी को बख्शेंगे, इसमें पूरी तरह से कार्रवाई होगी। पीएम modi ने भी देश के सुरक्षा बलों को खुली छूट दे दी है। पीएम modi के स्वर और सेना के स्वर साथ मिलकर एक साथ हो चुके हैं और साफ तौर पर कहा है कि इन आतंकियों से बदला लिया जाएगा और किसी भी कीमत पर इन्हें बख्शा नहीं जाएगा, क्योंकि ये जो हमला है ये किसी व्यक्ति पर नहीं, ये देश की आत्मा पर हमला है। देश की आत्मा पर हमला करने वालों को किसी भी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा, उन्हें किसी भी हालत में छोड़ा नहीं जाएगा।